हेलो दोस्तों, Village Barbies में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर सभी लोग बन ठन कर खड़े हुए हैं क्योंकि आज ये सब पिकनिक पर जा रहे हैं। चलिए देखते हैं आगे की कहानी में क्या होता है। अरे वाह, आज तो हम पिकनिक जाएंगे, मजा आएगा मजा आएगा। मैं तो बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ। <laughs> अरे लेकिन अभी तक बस आई क्यों नहीं, कब आएगी कब आएगी? मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ।
अरे हाँ सोनम, मैं भी बहुत ज्यादा खुश हूँ। हम तो बहुत ज्यादा मजा करेंगे, ठीक है ना? हम ढेर सारा गेम खेलेंगे वहाँ पर। हम तो पहली बार इतनी दूर पिकनिक पर जा रहे हैं, क्यों?
अरे हाँ तुम सही कह रहे हो, इतनी दूर है। अरे लेकिन बस कहाँ पर है, पता नहीं कहाँ पर रह गई। मम्मी भी नहीं आई, उनको तो लेट लगेगा मुझे पता है। रुको मैं राधा आंटी से पूछती हूँ कि बस कब आएगी। आ, राधा आंटी, राधा आंटी बस कब आने वाली है? ये ये पिकनिक पिकनिक, मजा मजा। <laughs> और यहाँ पर राधा टिफिन पैक कर रही है। चलो सारा खाना पैक हो गया है। अरे अरे बच्चों इतना शोर मत करो, रुको बस थोड़ी देर में बस आने ही वाली होगी, तुम सब चिंता मत करो। श्याम के पापा ने सबको पिकअप कर लिया होगा बस से, बस यहीं पर आती होगी, आखिरी स्टॉप यही है, फिर यहाँ से हम पिकनिक जाएंगे। <laughs> चलो चलो टिफिन तो मेरा भर गया है, चलो अब इसे लेकर चलती हूँ, बहुत ही मजा आएगा। <laughs>
अरे हाँ राधा आंटी, मैं भी इन्हें यही कह रहा था, ये लड़कियां भी ना कुछ ज्यादा ही ओवर एक्साइटेड हो जाती हैं। आएगी बस तो यहीं से आएगी ना, तुम लोग भी ना।
अरे देखो तो कितना स्मार्ट बनने की कोशिश कर रहा है। <laughs> बस आने वाली है। अरे वाह देखो तो बच्चे तो बहुत ही ज्यादा खुश हैं। <laughs> चलो अच्छा है, इतने दिनों के बाद हम सब बाहर जाएंगे, वो भी मिलकर। और फिर तभी वहाँ पर बस भी आ जाती है।
अरे हाँ चलो भाई, यहीं पर है आखिरी स्टॉप, चलो चलो जल्दी करो, बच्चे हमारा इंतजार कर रहे होंगे, वो तो बहुत ही ज्यादा खुश हो जाएंगे। चलो चलो भैया आगे आगे चलो।
और यहाँ पर बस राधा के घर पर आकर रुक जाती है।
चलो चलो बच्चों आ जाओ, देखो राधा बस आ गई है, चलो आकर सब लोग बैठ जाओ एक एक कर कर। अरे वाह चलो चलो जल्दी करो, देखो तो सब लोग एकदम रेडी खड़े हैं। हो।
अरे वो देखो बस आ गई, चलो चलो। अरे वो देखो तो कितनी बड़ी बस है, इस पे तो ऊपर बैठने की जगह है, मैं तो ऊपर बैठूंगी। चलो चलो दोस्तों आ जाओ, सब लोग साथ में बैठेंगे। मैं तो जा रही हूँ ऊपर बैठने के लिए, अच्छा वाला जगह पहले बैठ जाऊंगी मैं। चलो चलो जाती हूँ। और यहाँ पर सोनम बस के ऊपर चढ़ने लगती है। चलो चलो जाती हूँ, मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ। <laughs> चलो दोस्तों आ जाओ। अरे मैं कहाँ पर बैठूँ, कहाँ पर बैठूँ? हाँ यहाँ पर बैठ जाती हूँ, चलो जल्दी से। <laughs> और यहाँ सोनम अपने सीट पर बैठ जाती है। अरे वाह,
अरे देखो देखो सोनम बैठ गई, चलो चलो जल्दी चलो।
अरे हाँ जल्दी चलो, हमें भी अच्छी सीट चाहिए, चलो जल्दी चलो चिंकी। अरे हाँ चलो चलो आ जाओ। अरे हाँ चलो चलो भाई, <laughs> कहाँ पर? मैं यहाँ पर बैठी हूँ और मैं यहाँ पर।
अरे भाई मैं तो हमेशा इन लड़कियों से पीछे ही रह जाता हूँ। चलो चलो क्या कर सकता हूँ, चलो जल्दी से जाता हूँ, मैं भी बैठ जाता हूँ।
और यहाँ पर राहुल भी चढ़ जाता है।
अरे लेकिन अब मैं कहाँ बैठूं, पीछे की सीट तो पूरी भर गई। देखो तो ये लड़कियां कितनी ज्यादा चालाक है। अरे राहुल कहीं पर भी बैठ जाओ। अच्छा ठीक है अंकल, मैं बैठ जाता हूँ, चलो यहीं पर बैठ जाता हूँ।
अरे चिंकी बेटा ज्यादा शरारत मत करना, ऊपर बैठ तो गई हो लेकिन देख लेना कुछ भी गड़बड़ मत करना। अरे चलो चलो भैया। अरे हाँ चलो चलो, राधा कहाँ पर रह गई, जल्दी आओ भाई राधा। अच्छा ठीक है माधुरी, तुम सब समझ गई हो ना, घर का ख्याल रखना, मैं तुम्हें नहीं ले जा सकती हूँ, मुझे माफ कर देना, ठीक है ना। अब मुझे चलना चाहिए, तुम्हारी बहुत याद आएगी। चलो चलो श्याम चलते हैं। अरे देखो तो, अरे श्याम के पापा, श्याम के पापा आप श्याम को ले लीजिए।
अरे हाँ हाँ लाओ लाओ राधा, मुझे दे दो श्याम को, चलो दो।
अरे हाँ ये लीजिए श्याम के पापा, श्याम को अच्छे से पकड़िएगा।
अरे हाँ हाँ आ जाओ मेरे पुत्र।
और यहाँ श्याम के पापा श्याम के साथ बैठ जाते हैं।
अरे राधा आओ, मैं तुम्हें भी ऊपर चढ़ा देता हूँ, अच्छे से बैठ जाओ ऊपर।
अरे नहीं नहीं श्याम के पापा, मैं ऊपर नहीं बैठूंगी, मैं अपनी सहेलियों के साथ नीचे बैठूंगी, ठीक है ना। आप श्याम को अच्छे से पकड़िएगा, उसका ख्याल रखिएगा।
अरे अच्छा ठीक है राधा।
अरे ये श्याम के पापा भी ना, चलो चलो मैं जाती हूँ। अरे हाँ लेकिन दीदी कहाँ पर है, वो तो अभी तक नहीं आई। और यहाँ पर सारे बच्चे अपनी अपनी सीट पर बैठ जाते हैं और नीचे भी सारे पेरेंट्स अच्छे से बैठे हुए हैं।
अरे भाई सब आ गए हैं क्या? चलो चलो टाइम हो रहा है, हमें निकलना चाहिए। मैं चालू करता हूँ इंजन, ठीक है ना? सब आ चुके होंगे उम्मीद करता हूँ। अरे कृष्णा भाई सब आ गए हैं क्या? मैं गाड़ी चालू करूँ? और अगर कोई भी बाकी है तो जल्दी से उन्हें फोन लगाकर बुला लीजिए भाई, वरना हमारा लेट हो जाएगा, हम अपने डेस्टिनेशन पर नहीं पहुंच पाएंगे।
अरे राधा ऐसे खड़े खड़े टुकुर टुकुर क्या देख रही हो, चलो आकर बैठ जाओ बस के अंदर भाई, लेट हो रहा है। अरे दीदी मैं बैठ तो जाती लेकिन अभी चंदा दीदी नहीं आई है, पता नहीं कहाँ पर रह गई। दीदी भी ना हमेशा लेट कर देती है। भैया आप भी रुक जाओ, गाड़ी मत चालू करना। और फिर तभी वहाँ पर चंदा आने लगती है। चलो चलो जल्दी जाती हूँ। अरे नहीं बहुत ही देर हो गई, चलो चलो जल्दी से चलती हूँ।
अरे भाई जल्दी करिए, बैठ जाइए, आप सब इतना टाइम क्यों ले रही हैं?
अरे ये क्या, बस तो आ गई है, मैं तो बहुत ज़्यादा लेट हो गई। चलो चलो जाती हूँ, रुको रुको भैया मुझे भी आने दीजिए, चलो चलो जल्दी से जाती हूँ। मुझे माफ कर दीजिए, मेरा लेट हो गया। अरे राधा तुम यहीं पर हो? अरे चलो अच्छा है कि मम्मी आ गई, वरना ये तो हमेशा लेट कर देती है।
चलो अच्छा है कि सब लोग आ गए, अब हम अच्छे से पिकनिक जाएंगे, मजे करेंगे।
अरे दीदी बहुत ही अच्छा कि आप आ गई, वैसे इतनी जल्दी आने की क्या जरूरत थी, बस चल जाती तब आते। अरे राधा माफ भी कर दो, पैकिंग में देर हो गई, वैसे मैं ऊपर बैठूंगी, ठीक है ना? चलो बैठते हैं ऊपर। अरे दीदी मुझे ऊपर नहीं बैठना, मुझे डर लगता है, आप जाइए ऊपर बैठ जाइए, मैं नीचे बैठूंगी, ठीक है ना? और सीट भी सब खाली ही खाली है। अच्छा ठीक है राधा, चलो चलो मैं जाती हूँ ऊपर बैठ जाती हूँ। अरे लेकिन अरे हाँ जगह तो है। अरे अरे मिंकी बेटा चलो जाओ तुम थोड़ा चिंकी के पास बैठ जाओ, मुझे वो सीट दे दो बेटा, ठीक है ना प्लीज।
चलो चलो मैं भी जाकर बैठ जाती हूँ जल्दी से। <laughs> अरे अरे भाई मुझे जगह तो थोड़ा सरको नेहा दीदी। अरे ये क्या राधा, तुमने तो मुझे कोने में ढकेल दिया। अरे आप आधे टाइम बैठ जाना, चलिए सरकिए थोड़ा सा। ये चलो पिकनिक। अरे हाँ चलो चलो।
अरे हाँ चलो चलते हैं। ये ये।
और यहाँ पर सारे बच्चे बहुत ज्यादा खुश होते हैं और नारे लगा रहे होते हैं। और फिर तभी यहाँ बस चलने लगती है। ये अरे वाह चलो ये ये
<laughs> चलो।
अरे ये देखो हम सब तो रोड पर आ गए। चलो चलो चलते हैं, ये मजा आ रहा है।
गाता रहे मेरा दिल, तू ही मेरी मंजिल। चलो चलो।
ला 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 ला। अरे सोनम तुम अच्छे से बैठी हो ना, मस्ती मत करना, ठीक है ना?
अरे हाँ मम्मी मैं अच्छे से बैठी हूँ। अरे चिंकी तुम्हें मेरे साथ बैठना चाहिए था। अरे तुम तो पहले आकर बैठ गई थी सोनम, तो मैं क्या करूँ अब? अरे हाँ तुम सही कह रही हो, कोई बात नहीं, आगे हम साथ में बैठेंगे। अच्छा ठीक है, चलो चलो। ये ये।
अरे वैसे चंदा जी आप क्या लेकर आई हैं बास्केट में कुछ खाने के लिए?
अरे हाँ कृष्णा मैं ढेर सारा खाने का सामान लाई हूँ, चलो चलो। अच्छा बच्चों जो जो कोने में बैठे हो अपना हाथ बाहर मत निकालना, ठीक है ना, वरना दूसरी गाड़ी तुम्हारी हाथ लेकर चली जाएगी। <laughs> अरे अरे ये क्या ले, गाड़ी क्यों रुक गई? मम्मी देखिए गाड़ी रुक गई। अरे हाँ ये क्या हो रहा है? अरे गाड़ी क्यों रुक गई? अरे पता नहीं। अरे भाई क्या हो गया, आपने बस क्यों रोक दिया बीच रास्ते में?
अरे गाड़ी क्यों रुक गई?
अरे हाँ जल्दी चलाइए भाई, क्यों रुक गई है गाड़ी? अरे मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है। अरे हाँ तुम सही कह रही हो, गाड़ी क्यों रुक गई?
अरे भाई ये सब क्या हो रहा है? अरे अंकल आपने हमारे खुशियों पर ब्रेक क्यों लगा दिया? मेरा मतलब बस पे। अरे ड्राइवर अंकल क्या हो गया, बस क्यों रोक दिया आपने? जल्दी से बताइए भाई, हमें चलना है। अरे हाँ हाँ बेटा सब्र रखो सब्र रखो, चलो देखता हूँ, पता नहीं क्यों गाड़ी रुक गई।
अरे राधा सुनती हो, क्या हुआ बताओ तो जरा। अरे दीदी मुझे तो लगता है कि टायर पंचर हो गई है।
अरे क्या कहा, टायर पंचर हो गई है? अरे नहीं। अरे हाँ ये सब क्या हो रहा है, चलिए भाई जल्दी चलिए। अरे हाँ बहन आपने ठीक कहा, टायर ही पंचर हुई है, अब तो इसे ठीक करने में लगभग आधा घंटा लग जाएगा। हाँ आधा घंटा रुकना पड़ेगा, मुझे माफ कर दीजिए।
क्या आधा घंटा?
अरे हाँ बच्चों मुझे माफ कर दो। अच्छा कोई बात नहीं, जैसे ये बन जाएगा वैसे ही हम निकल जाएंगे ढाबे के लिए, ठीक है ना? अरे हाँ बहन वो क्या है ना, आगे का टायर पंचर हो गया है तो आधा घंटा लगेगा बनाने में, उसके बाद हम ढाबे पे चलेंगे।
अच्छा ठीक है, चलो चलो जल्दी चलो। हाँ हाँ जल्दी चलो, पिकनिक जाना पिकनिक।
अरे हाँ हाँ श्याम हम जल्दी ही पिकनिक में पहुंच जाएंगे, बस थोड़ी देर रुक जाओ।
हाँ हाँ पिकनिक पिकनिक, ये मजा।
अरे हाँ बेटा मजा तो आएगा ही हो।
चलो कोई बात नहीं, थोड़ी देर रुक ही जाते हैं। अरे ठीक है मम्मी।
और यहाँ पर ड्राइवर जल्दी जल्दी पंक्चर बना रहा होता है। दोस्तों इसके आगे की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए और अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you for watching.